लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के हिंदों को हिंसक बताने वाले बयान के विरोध में बजरंग दल ने प्रदर्शन किया इस दोरान कारेकरताओं ने राहुल गांधी के खिलाफ जमकर नारे बाजी की और उनका पुतला फुका बजरंग दल के प्रांच संयोजक सुशील सुडेले ने कहा कि राहूल गांदी ने हिंदु धर्म को हिंसक, नफरती और जुट बोलने वाला बता कर हिंदु धर्म को अपमानित किया है उन्होंने कहा कि संसत में जिम्मेदार और महत्वपून पदो पर बेटें लोगों द्वारा हिंदु को हिंसा से जोड़ना दुर्भाग जनक है हिंदु चाहे विवेका नन्द का हो या महात्मा गांधी का बस सुधार्द और बंधुत्व का परिचायक है हिंदत्तों के बारे में ऐसी प्रतिक्रिया ठीक नहीं है सुशील सुडेले ने कहा कि राहूल गांधी को अपने इस बयान के लिए हिंदूओं से माफी मांगनी चाहिए इस देश के अंदर यह कॉंगरेस की ग्रलित मानी सिकता है जिसको आज उजागर राहूल गांधी ने करा है उनके मन में जो था उनके दिल में जो था आज वो जवान पर भी आ गया है यह डियने में कॉंगरेस के था जो उनने कहा है घर्व से जो कहता है हिंदू समाज की कर्व से काओ हम हिंदू है एसा हिंदू समाज के बारे में कहिना कि जो हिंदू है बहुत हिंसक है जो कहेगा मैं हिंदू हिंसक है यह मानिसिक्ता रखने वाले राहूल गांदी के खिलाब आज देश बर के अंदर बचरगंदल के कारिकरता सड़कों पर है और यह मांग करते है राहूल गांदी को नाक रगड करके माफी मांगनी पड़ेगी इस हिंदू समाज से यह बहुत हिंदू समाज का देश है इस देश के अंदर बोट हिंदू उसे मांगते हो गाली भी हिंदू को देते हो यह चलने वाला नहीं है आप देख रहे है डखल न्यूल